दोस्तों, अतीक अहमद और अशरफ की हत्या के बाद एक बड़ी खबर सामने आई है। योगी आदित्यनाथ और उनके कई मंत्रियों के मुँह से या देश के बड़े बड़े मीडिया संस्थानों पर भी आपने कई दफ़ा ये सुना होगा कि योगी सरकार यूपी से माफियाओं का खात्मा कर देगी। अब जो खबर सामने आ रही है, वो भी यही कह रही है। योगी सरकार ने एक लिस्ट जारी कर दी है दोस्तों। ये जो लिस्ट है, इकसठ गैंगस्टर्स की लिस्ट है, यानी इकसठ यूपी के माफियाओं की लिस्ट है। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी कि इस लिस्ट में मुख्तार अंसारी का नाम भी शामिल है। अब इस खबर को लेकर मीडिया संस्थान क्या छाप रहे हैं, क्या चल रहा है सोशल मीडिया पर दोस्तों, ये सब कुछ इस वीडियो में, इस खबर में आपको बताएँगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. योगी सरकार ने जो लिस्ट जारी की है, उस लिस्ट को लेकर संस्थानों ने हेडलाइन क्या छापी है दोस्तों, सबसे पहले आपको दिखाते हैं। जो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं वो आप इन तमाम हेडलाइंस से समझ जाएँगे। सबसे पहले आज तक ने लिखा है कि रडार पर इकसठ माफिया बन चुकी है लिस्ट, जानिए क्या है यूपी से गैंगस्टर्स के सफाई का पूरा प्लान। दूसरी खबर देखिए, आज तक नहीं लिखा है, माफियाओं को मिट्टी में मिलाने की तैयारी में यूपी पुलिस संपत्ति जब्त करने के लिए सूची बनाई, नई सूची आ गई है, देखिए रिपोर्ट। न्यूज़ 18 हिंदी ने लिखा है, अतीक अहमद के बाद इन माफियाओं की बारी, योगी सरकार ने बनाई नई लिस्ट। आखिर में आपके स्क्रीन पर जनसत्ता की हेडलाइन है, लिखा है अतीक के बाद अब चुन चुन कर माफियाओं का सफाया करेगी योगी सरकार, इकसठ गैंगस्टर्स की लिस्ट तैयार। अब इन सभी हेडलाइंस को पढ़ने के बाद आप इतना तो समझ ही गए होंगे दोस्तों कि आखिर खबर क्या है और कितनी बड़ी खबर है, क्यों बता रहे हैं हम ये खबर आपको। इस लिस्ट में किस किस के नाम शामिल है ये भी आपको बिना देर किए बता देते हैं। पहला और सबसे ज्यादा चर्चित मशहूर नाम है विधायक मुख्तार अंसारी का, जिनको यूपी का माफिया भी कहा जाता है। मुख्तार अंसारी जो इस वक्त यूपी के बांदा जेल में बंद हैं, बताया ये जा रहा है कि अतीक और अशरफ की हत्या के बाद मुख्तार अंसारी जिस जेल में बंद है उस जेल की सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है। अब अतीक और अशरफ की हत्या के बाद मुख्तार अंसारी को लेकर आई इस खबर के अलावा मुख्तार अंसारी पर मीडिया ने और क्या-क्या लिखा है, क्या-क्या छापा है, यह हम आपको आगे बताएँगे। मगर उससे पहले बात करते हैं इस लिस्ट में और कौन-कौन से नाम शामिल है दोस्तों, उस लिस्ट की बात कर लेते हैं। इस लिस्ट में अगर बाकी के नामों की बात करेंगे तो ब्रिजेश सिंह, पश्चिमी यूपी के गैंगस्टर उधम सिंह, सुनील राठी, सुंदर भाटी, सुभाष ठाकुर, राजन तिवारी, गुड्डू सिंह, सुधाकर सिंह, बहराइच के गब्बर सिंह, बेजान सिंह, अजीत चौधरी अक्कू, धर्मेंद्र किरठल, अभिषेक सिंह, हनी, निहाल पासी, राजन तिवारी, सुधीर कुमार सिंह, विनोद उपाध्याय, ये वो लोग हैं जिनका नाम इकसठ गैंगस्टर्स की लिस्ट में शामिल किया गया है। जनसत्ता ने आगे लिखा है कि इन माफियाओं की 500 500 करोड़ रुपए की संपत्ति भी कुर्क करने की प्लानिंग जो है यूपी सरकार पूरी कर चुकी है। हालाँकि अभी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मंजूरी इस अभियान को नहीं मिली है, मगर ADG law and order Prashant Kumar का कहना है दोस्तों कि प्रदेश के अपराधियों का नेटवर्क खत्म करने के लिए बड़ा अभियान शुरू किया जाएगा। इस लिस्ट की चर्चा इसलिए भी ज्यादा हो रही है दोस्तों क्योंकि बताया यह जा रहा है कि इस लिस्ट में सपा और बसपा से जुड़े तमाम माफिया बताए जाने वालों के नाम भी शामिल है। बच्चू यादव, जुगनू वालिया, रिजवान जहीर, दिलीप मिश्रा, अनुपम दुबे, हाजी इकबाल, लल्लू यादव, इनके अलावा त्रिभुवन सिंह, खान मुबारक, सलीम, सोहराब, रुस्तम, बबलू श्रीवास्तव, वलुमेश राय, कुंटू सिंह, सुभाष ठाकुर, संजीव माहेश्वरी जीवा, मुनीर, ये वो नाम हैं जो माफिया बताए जाते हैं यूपी के और इनका नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। ये इसलिए ज्यादा चर्चित हैं क्योंकि बताया यह जा रहा है कि ये सपा और बसपा से जुड़े हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी कि इस लिस्ट में जिस सुंदर भाटी का नाम सामने आ रहा है दोस्तों, उसका नाम अभी-अभी हाल ही में अतीक और अशरफ का जो हत्याकांड हुआ उसमें सामने आया है। जनसत्ता ने लिखा है कि सुंदर भाटी पर बासठ आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। अतीक और अशरफ में अशरफ के हत्याकांड में शामिल सन्नी, जो कि कासगंज का बताया जा रहा है, उसे सुंदर भाटी गैंग का ही बताया जा रहा है दोस्तों। यानी जो सन्नी जिसने गोलियाँ चलाई तीनों, दोनों पर, अतीक और अशरफ पर, वो सुंदर भाटी गैंग का गुर्गा है, ये भी बताया जा रहा है। इसीलिए उसका नाम यहाँ इस लिस्ट में दिखाई पड़ रहा है। सुंदर भाटी का नाम इस लिस्ट में इकसठ माफियाओं की लिस्ट में शामिल है। अब बात कर लेते हैं मुख्तार अंसारी की, जिसका नाम पहले तो चर्चा में था ही, दोबारा चर्चा में आ गया है। न्यूज 24 ने लिखा है कि अतीक अहमद और अशरफ की हत्या के बाद माफिया मुख्तार अंसारी बेचैन हुआ। मुख्तार अंसारी बांदा जेल में बंद है, वहाँ की सुरक्षा बढ़ा दी गई है, पीएसी तैनात कर दी गई है। राजेंद्र शुक्ला ने क्या लिखा है? लिखते हैं, अतीक का अंत होना स्वाभाविक है। खबर है कि मुख्तार अंसारी और उसके भाई अफजाल अंसारी पर 15 साल पुराने मामले की सुनवाई पूरी हो गई है। कोर्ट 29 अप्रैल को अपना अंतिम फैसला सुना सकती है। सनद रहे, माफिया मुख्तार अंसारी पर करीब 16 साल पहले गैंगस्टर एक्ट, गैंगस्टर एक्ट में केस दर्ज करके कृष्णानंद राय हत्याकांड मामले में मुख्तार अंसारी और अफजाल को आरोपी बनाया गया था। इस मामले में बहस पहले ही पूरी हो चुकी है और इस केस में अफजाल अंसारी बेल पर है।
गैंगस्टर केस में कृष्णानंद राय मर्डर केस, वाराणसी का रूंगटा किडनैपिंग केस और हत्याओं के मामले को मिलाकर एक गैंग चार्ट तैयार किया गया था। समय को समय दीजिए, न्याय होकर रहेगा, ऐसा इन्होंने लिखा है। मुख्तार अंसारी को लेकर ये प्रतिक्रियाएँ आ रही है दोस्तों सोशल मीडिया पर। हम खुद से कुछ नहीं कह रहे हैं, जो दावे किए जा रहे हैं, जो लिखा जा रहा है वो आपको बता रहे हैं। एबीपी गंगा ने मुख्तार अंसारी को लेकर क्या ट्वीट किया है, लिखा है, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ अहमद की हत्या के बाद अब फोकस बाहुबली मुख्तार अंसारी के मामलों पर चला गया है। अंसारी के खिलाफ 15 साल पुराने एक मामले में 29 अप्रैल को फैसला आएगा, लेकिन उससे पहले बांदा जेल की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। अंसारी इसी जेल में बंद है और कहा जा रहा है कि अतीक की हत्या के बाद से वो बेचैन है। बांदा जेल के बाहर पीएसी का पहरा बढ़ा दिया गया है। अब इन सभी ट्वीट्स और खबरों को देखने के बाद कई सवाल जो है दोस्तों उठ रहे हैं कि क्या जैसे यूपी में फिर एक बड़े नए प्लान की तैयारी, जिस तरीके से अब आरोप लग रहे थे कि बड़ा प्लान हुआ और उसके तहत ये जब जो भी कुछ हुआ है उसके तहत हुआ, ऐसा आरोप लगे, अब क्या दोबारा उसी प्लान की तैयारी की जा रही है, ये सवाल पूछा जा रहा है दोस्तों। जिस तरह से बीते दिनों में माफिया कहलाए जाने वालों की मौत की खबर सामने आई है, हत्या की खबर सामने आ चुकी है, क्या आगे भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, ये भी सवाल पूछा जा रहा है। और ये सवाल इसलिए पूछे जा रहे हैं दोस्तों क्योंकि भविष्य को कोई नहीं देख सकता, मगर ये लिस्ट और ये नाम देखने के बाद भविष्यवाणी का जो दौर है वो अभी से शुरू हो चुका है। चलेगा कहां तक ये समय बताएगा, तो समय के इंतजार में आप भी रहिए, हम भी रहते हैं, देखते हैं दोस्तों आगे क्या कुछ सामने आता है। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।